विकेंड पर एकी बिल्डिंग में काम करने वाली कूबरकर्स एक लिफ में फस जाते हैं अब इन्हें बचाने वाला दो तीन दीन तब कोई भी आने ने वाला था काहनी में ट्विस्ट तब आता है जब इनके फसने की पीछे भी एक राज दफन था हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको डाउन ये एक होलिवड की थ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत अच्छे ट्विस्ट आते हैं और एंडिंग भी बहुत अच्छी है तो अंतक इस वीडियो को जरू देखिएगा अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजिए अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारी में गैरेक्टर जैनिफर को ओफिस में काम करता हो देखते हैं आज बहुत ही लेट हो चुका था उसके साथ ओफिस में कोई भी नहीं था पर फिर भी हो काम कर रही थी थोड़े दिनों पहले उसके फियांसी के साथ उसका जगड़ा हो गया था इस वाज़े से उन्होंने ब्रेक अप कर लिया था पर विकेंड पर जाकर वो उसे सप्राइस करने वाली थी इसके बारे में हो एक इमेल लिखती है पर इसे सेंड नहीं करती है क्योंकि ये एक सप्राइस था नेकसिन में हम हमारा और एक मैन क्यारेक्टर देखते है जिसका नाम है गाय ये भी यहाँ से निकलने के लिए रेडी हो रहा था ये दोनों अलग-अलग फ्लोर उपर एक ही लिफ्ट में चड़े गाय जेनिफर से मिलते उसे कमफरेबल फिल कराने के लिए जोग स्ववगरा करना स्टार्ट कर देता है लिफ्ट में ड्रॉइंग बनी थी गाय ने जेनिफर को ड्रॉइंग दिखाए तभी अचानक से लिफ्ट बन हो जाती है लिफ्ट में इलेक्ट्रिसिटी थी पर फिर भी कोई भी बटन काम नहीं करा था इनोने अलाम विगरा दभाने की कोशिश की पर कुछ भी वग नहीं करा था लिफ्ट में जेनिफर ने कैमेरी को नोटीस किया एगरे में वे विगरा करते हैं पर दूसरी साइट पर कोई भी नहीं था ये phone करकर किसी के help मांग सकते थे पर range भी नहीं आ रही थी अब इस lift में ये 5 दिनों के लिए trapped है Friday, Saturday, Sunday और 2 दिन की छुटी थी Guy ने Jennifer को कहा कि मैंने अभी-अभी इस building में job join किया है उसे इस lift के बार में जादा कुछ भी पता नहीं है Jennifer ने का आकी कभी-कभी ये lift आवाज करती थी शायद इसी वज़े से stuck हो गई है Guy को अचानक से idea कि lift के उपर से ये exit हो सकते है हर lift में exit होने के लिए कुछ ना कुछ तो हता है उसने खुद खोलने की कुशिश की पर उसकी इतनी height नहीं थी फिर वो चुक कर Jennifer को उपर की ceiling चेक करने के लिए कहता है Jennifer के चेक करने के बाद भी ओपन नहीं हो रहा था इन्होंने बहुत राय किया पर कुछ भी नहीं हुआ एक घंटा बीद गया और Jennifer realize करती है कि अब उसकी flight उसने miss करती है वो गुसा होगे और सारी चीज़ों को गालिया देने लगे उसे ब्यास लगी थी तो गाये ने उसे अपनी बॉटल दी Jennifer उसका पानी बेने से मना कर दिया पर गाये ने कहा हमारे पास एक तो एक पानी है दूसरी wine की बॉटल अब तुम डिसाइड करो वो मजाग में कहता है wine की बॉटल ओपन करने के लिए मेरे पास ओपनर भी है Jennifer ने भी अपनी पर से निकाल कर उसे एक ओपनर दिखाया इस पर ये दोनों बहुत अस्ते है उसने विरबानी पी लिया था वो गाये को as a gesture एक चॉकलेट डे दिया उसने कहा अब हमें सारी चीज़े एकदम तोल माप कर यूज़ करनी चाहिए हम यहाँ बर शायद पास दिनों के लिए फसे रह सकते है अब इसके बाद और चार घंडे बीट गए थे उसे पी करना था पर गाये के सामने इस तरीके से टॉयलेट करना यह उसे अजीब लगता है गाये ने फिर उसे एक बोटल दी कहा कि एक नैचरल चीज है इसमें कोई भी शरम करने की ज़रूरत नहीं है उसे मूडने के लगती है और फिर टॉयलेट कर लेती है उसने अब रियालिटी को एकसेट कर लिया था कि अब यहाँ फसे रहेंगे लीफ में जो ड्राइंग बनी थी उसी ड्राइंग को कम्प्रीट कर लेती है जनिफर गाय से बुछती है क्या तुमारी कोई भी गर्फेंड वेगराने है जो तुम अगर घर पर न आओ तो पुलिस को कॉल करकर तुमारे बारे में पता करेगी मैट कहता है कि ऐसा कोई भी नहीं है जनिफर ने भी अपने फियांसे के बारे में उसे कहा उसे सप्राइज देने वाली थी तो फ्यांसे को भी उसके आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था ये दोनों रियलाइस करते हैं कि वो कितने सेम है गाय ने फिर वाइन की बॉटल खोल ली टाइम पास करने के लिए दोनों एक दूसरे के ड्राइंग बनाने लगते हैं काय ने जैनिफर की बहुत ही अच्छे से ड्राइंग बनाई थी है पर जैनिफर उसके एक फणी से ड्राइंग बनाती है जैनिफर को इसके लिए बुरा लगा और हो गहती है तुमने मेरी जो पिक्चर बनाई इसे मेरी प्रोफाइल पिक्चर रहूंगी बाते करते करते खाने पर डिसकस करने लगे तो उन्हें भुगे थे तो जनिफर ने कहा कि सब्जेक्ट हम चेंज करते हैं अलग-अलग टॉपिक पर डिसकस करते हुआ एक दुसरे के पार्टनर के साथ क्रीजी स्टोरी ये बताने लग जाते है जनिफर गहती है कि एक बार में मेरे बॉइफ्रेंड के साथ लाबररी में इंटिमेट हुई थी मैट पहले तो बहुत ही शर्मा रहा था पर बाद में हो गहता है कि मेरी एक कोवर कर थी हम एक बार ड्राइव पर गए थे वो ये पर इंटिमेट हुए थे ये सब बताते हुए उसे जनिफर के लिए फिलिंग्स आ गए जनिफर को भी इससे कोई भी प्रॉलम नहीं था फिरे दोनों ये ही पर इंटिमेट हो जाते है इंटिमेट होने के बाद गाई ने जनिफर से गा ये तुम्हारे प्यार में पढ़ सकता हो ये पाद जनिफर को बहुत ही अजीब लगी वो इससे गया थी कि हमारे बीच में जो भी हुआ इसके बारे में हम भूल जाएंगे वो अपने फियांसे से बहुत प्यार करती थी उसके बास वापस जाना जाती थी गाई को इस बात ने बहुत हर्ट कर दिया वो गहता है मुझे लगा था कि हम दोनों में एक कनीशन है क्या तुमें कुछ भी फील नहीं हुआ जनिवर ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके फियांसे के साथ बहुत सालों से थी तो उनमें एक अंडरस्टैंडिंग थी जनिवर की ये सब बाते सुनकर एक बंड लिफ्ट में होने की बावचूत एक दूसरे से बहुत ही दूर है ये सारा गाय महसूस करता है उसके आग में असो आ गए थे जनिवर उसे कहती है हम एक दूसरे को सही तरीके से जानते भी नहीं अचानक से गाय का बिहेवियर चेंज हो गया वह उने मोबाइल में उसे CCTV फूटेज दिखाता है कहता है कि मैं रोज तुमें देखता हो तुम जब काम बराती हो काम से जाती हो हर रोज में तुमें ही देखता रहता हो वह एक्चुल में इसी बिल्डी में सिकुरिटी गार्ड है उसने पहले जनिवर को जूट कहा था किसी building में accountant है उसने convince किया कि सब कुछ मैंने plan किया था वो जेनिफर के साथ एक दूसरे को जानने के लिए chance चाता था वो चाता था कि जेनिफर उसे पह जाने इसी वज़ेस उसने सब कुछ किया था वो अपने pocket से चावी निकालता है और लिफ स्टार्ट हो जाती है जेनिफर उस पर गुसा हो गई कहती है कि अब मैं पुलिस को कॉल करूंगे तुमने जो भी क्या इसके लिए तुम्हें भूगत ना पड़ेगा इस सुनने के बाद गाये ने लिफ बंग कर दिया जेनिफर डर कर फिर से लिफ को स्टार्ट करन जेनिफर के होश में आने के बाद गाये उसे कहता है एक बहुत ही अच्छा प्लान था यहा लिफ में हमारी बीच में कोई भी डिस्ट्रेक्शन नहीं था तो हमें एक दूसरे को जान पाए प्रैक्टिकली हमारी पूरी रिलेशन्शिप इस लिफ में हो गई हम एक दूसरे से मिले एक दूसरे को जाना और ब्रेक अप भी हो गया जैनिफर अब भी बहुत गुस्सा थी वसने अपने फियांसे के लिए जो गिफ लाया था कि गाये ने चेक किया इसमें एक अच्छा सा शर्ट है जो गाये पहन लेता है गाये के बास भी गिफ्ट है जिसमें सीगार लाइटर और एक कटर है गुस्से में गाये ने लिफ्ट का एक लाइट तोड़ दिया फिर उसे आइडिया आता है कि या लाइट बदलने के लिए कुछ ना कुछ तो वे होगा उसके पास के पॉटल से उसने छट पर मार कर उसे खोल लिया वो जैनिफर से गहता है कि तुम बात सुननी थी यही जैनिफर ने कहीं वो गय थी कि हमने एक साथ इतना सारा टाइम स्पेंट किया मैं तुम्हें धोका क्यों दूंगी गाये फिर उसे हेल्प करने के लिए मान जाता है और जैनिफर उपर आके उपर आने के बाद जैनिफर ने उसे धोका दे दिया मैट बहुत डिस्टब हो जाता है वो कुछ भी करकर उपर आने की कोशिश करता है उसने अपने कपड़े निकाले उससे एक रसी बना कर उपर आ जाता है जैनिफर जड़ा जादा उपर चली गई थी वो डोर को पकड़ने वाली थी तब नीचे से गाया और उसे पकड़ कर फीसे लिफ्ट में लेकर आता है ये दोनों इससे इंजोर हो गए थे गाय अनकॉंशेस हो गया और जैनिफर होश में आ गई लिफ्ट तैस नहीं थी तो उसने यहाँ पर फायर अलाम को नोटिस किया गाय के गिफ्ट में से उसने लाइटर निकाल कर थोड़ी सी आग बनान के लिए कोई भी आने नहीं वाला जैनिफर जल्दी से उसे मार कर उसके हाथ पैर बान देती है वो गहती कि हम यहाँ से जल से निकल जाएंगे पर तुम्हें सब कुछ अभी के अभी कनफेस करना पड़ेगा वो बाद में कोर्ट में जुटी सावित नहीं हो सकती तो मैटक कर लेता है कि मैं हर रोस तुम्हें देखता था तुम बहुत भी ब्यूटिफुल थी वर मैं एक स्चीरिटी गार्ड हो इस वज़े से मैं कभी भी तुम्हें अप्रोस नहीं कर पाता मैं हमेशा से स्चीरिटी गार्ड नहीं था मैं Wenya अकॉंटंटन था और बहुत सारे पै financial situation खराब हो गए और उसे security guard का काम करना पड़ा वो जैनिफर से कहता है कि मैं फिर से मेरी old life को महसूस करना चाहता था इसी वज़े से उसने सब कुछ plan किया Nixon में हम देखते हैं कि Matt के साथ काम करने वाला security guard या अपनी girlfriend को छट दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर आता है उसने तो छुट्टी ली थी वो वापस आने नहीं वाला था पर girlfriend को यहाँ लेकर आया वो notice करता है कि गाय आसपास कही भी नहीं है उसने कैमेरे में जैनिफर और गाय को लिफ में देखा वो जल्दी से उनकी help करने के लिए पहुँच गया फ्रेनाय और लिफ को open करने की कोशिश करता है पर यह सिर्फ थोड़ी सी open हो रही थी वो अपनी कीज लेने के लिए वापस आता है तभी गाय जैनिफर पर हमला करकर उसे बेहुश कर देता है वो वापस आया और अपनी की उसने mat को दे दी गाय कहता है कि उपर आओ मुझे help की जरूरत है वो आधा ही अंदर आया था तभी गाय ने लिफ को चालू करकर उसे मार डाला वो लिफ में उसकी बॉड़ी रख देता है जैनिफर को ले जाकर अपनी काड़ी की ट्रंग में टाल दिया नीचे आकर उसने shower लिया, कपड़े पहने लॉबी में आकर अपने friend की girlfriend को उसने notice किया वो इसके boyfriend के बारे में उसे पूछती है तो गाय ने कहा कि वो तो चला गया girlfriend जला suspicious होकर यहाँ से जा रही थी तो मैट उस पर भी हमला करकर उसे मार डालता है अब इसके बाद अपनी गाड़ी में जेनिफर को एक सुमसान रस्ती पर वो ले कर गया वो थ्रेश कैन में पेट्रोल वेगरा डाल कर जेनिफर की body को जला देने वाला था वो जब ड्रंक खोलता है तो जेनिफर जिन्दा थी उस पर वो हमला कर देती है जल्दी से गाड़ी में बैठ गी और आगे चलीगी उसने पीछे देखा तो गाए अभी जिन्दा था वो बहुत जादा गुसा हो जाती है रिवर्स में जोर से गाड़ी लेकर गाए को उसने मार डाला गाए को ही डिस बिट में डालकर पेट्रोल छिड़क कर मार डालती है इसे के साथ ये मूवी एंड हो गए अगर आपको ये वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आते रहे दो तो प्लीज इस चानल के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल रिटोबेशन आइकोन दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये